आपको एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकती है, जहां से आप लाखों रुपए अर्न कर सकते हैं। आप बोलोगे सर लाखों रुपए क्यों? तो आज हम बात करेंगे कि कैसे उसके रिलेटेड हमें इमेजेस फाइंड आउट करनी है, किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, कैसे एक वेब स्टोरी को अपलोड करना है। स्क्रीन पे आप देख सकते हो कि भाई हमने कल ये अपना टाइटल मेंशन किया था, उसके बाद हमारे सारे टॉपिक्स थे, आठ नंबर तक टॉपिक्स थे और हमारा जो कीवर्ड था क्या किया अभी गूगल जो पिक्सल एट प्रो है हमारा स्मार्टफोन है, इसकी सीरीज का सबसे बेस्ट अगर आप कर जाते हो तो भाई आपको अर्निंग करने से कोई नहीं रोक सकता। तो नमस्ते दोस्तों, भाई एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। तो भाई आप देख रहे हैं Satbir Talks और आज भाई हम अपना जो लास्ट पार्ट था वेब स्टोरी keyword research का उसको कंटिन्यू कर रहे हैं। आज हमारी वेब स्टोरी का जो कोर्स चल रहा था ये है उसका फिफ्टींथ नंबर पार्ट और ये है हमारा फाइनल डेस्टिनेशन। भाई आज हम लाइव वेब स्टोरी अपलोड करके दिखाएंगे कि कैसे आपको वेब स्टोरी को अपलोड करना है, किन बातों का आपको ध्यान रखना है, क्या क्या चीजें हैं आपको इंश्योर करनी है। उम्मीद कर रहा हूँ जो लास्ट पार्ट था हमारा इसका वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा कैसे आपको अच्छे से keyword research करना है, कौन से टॉपिक्स को कवर करना है। जैसे कि आपको पता है लास्ट वीडियो में हमने keyword research पे बात की थी, वेब स्टोरी का keyword research जो कि लाइफ चेंजिंग पार्ट रहता है आपके करियर में अगर आप लोग डिजिटल मार्केटिंग में स्पेशली ब्लॉगिंग या Web stories पे काम कर रहे हैं। keyword research जो होता है इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी बात करें करियर के अंदर कि ब्लॉगिंग में अगर आगे बढ़ना है या हमें Web stories में आगे बढ़ना है या दोनों को हमने कंटिन्यू करना है। अगर आप बेस्ट keyword research करते हो तो आपको बेस्ट रिजल्ट्स आते हैं जो कि आपको हमेशा सपोर्ट करते हैं। मैं हमेशा ऐसा क्यों कहता हूँ कि keyword research keyword research ही ऐसी चीज है भाई जो आपके करियर को एक नए मुकाम पे लेके जा सकती है, आपको एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकती है जहां से आप लाखों रुपए अर्न कर सकते हैं। आप बोलोगे सर लाखों रुपए क्यों? भाई आप हमें रेगुलर फॉलो कर रहे हैं, इस कोर्स में आप हमारे को फर्स्ट पार्ट से फॉलो कर रहे हैं, आपने बाकी वीडियोस भी देखी होंगी। लाखों रुपए मैं हमेशा इसलिए बोलता हूँ कि ब्लॉगिंग के अंदर हम गूगल के साथ वर्क करते हैं, गूगल हमारे को डॉलर्स में अर्निंग देता है। जब डॉलर्स को हम इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करते हैं तो वो आपका लाखों रुपीज बन जाता है। डे का अगर आप चार सौ से पाँच सौ डॉलर कमा रहे हो तो भाई इजिली आप डेली के अच्छे खासे पैसे अर्न कर रहे हो, जो मंथली आपकी इनकम लाखों में पहुंच जाती है। लास्ट वीडियो में हमारा हमने keyword research करके देखा, हमने देखा कि गूगल पिक्सल के ऊपर हमने कैसे keyword research किया, कैसे हमने कंटेंट को लिस्ट डाउन किया। तो आज हम बात करेंगे कि कैसे उसके रिलेटेड हमें इमेजेस फाइंड आउट करनी है, किन किन चीजों का ध्यान रखना है, कैसे एक वेब स्टोरी को अपलोड करना है, क्या वो ऐसे फैक्टर्स हैं जो हमें कंसिडर करने हैं जब हम इसको वेब स्टोरी को अपलोड करेंगे। आगे बढ़ने से पहले भाई यही बोलूंगा कि आप वीडियो को लाइक जरूर कर देना क्योंकि ये वीडियो आपको हमेशा काम आने वाली है, और वीडियो को सेव भी कर लेना अगर आप सेव करना चाहते हो अपने मोबाइल फोन्स के अंदर या अपने लैपटॉप्स के अंदर, क्योंकि हमेशा ये वीडियोस आपके काम आने वाले हैं, क्योंकि ये जो प्रोसीजर है हमेशा आपके साथ रहने वाला है। प्लस अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, तो जैसा कि मैं मेंशन करता हूँ कि आप मुझे डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो कभी भी किसी भी टाइम। आप हमारे टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे या यूट्यूब पे कमेंट कर सकते हैं। मैं कोशिश करता हूँ कि मैक्सिमम लोगों का रिप्लाई करूं। तो मेरी कोशिश यही रहती है कि जो भी आपकी टेक्निकल क्वेरीज हैं उनको मैं रिजोल्व करूं। साथ ही साथ अगर आपको किसी को भी कैरियर शुरू करना है, आप भी स्टार्ट करने जा रहे हो और आपको ये मन में डाउट है, क्वेश्चंस हैं कि कैसे हम कर पाएंगे, कैसे हम आगे ग्रो कर पाएंगे, कितना अर्निंग हम कर पाएंगे, तो उन सारे क्वेश्चंस के आंसर भाई मैंने दिए हैं। इस कोर्स को फॉलो कर लेना, एक एक चीज को ध्यान से देख लेना, लॉजिक्स को समझना, कॉपी पेस्ट मत करना। कॉपी पेस्ट आपके कैरियर नहीं बना सकता, कॉपी पेस्ट आपको वन टाइम अर्निंग जरूर दे सकता है। अगर आपको सीरियसली कैरियर बनाना है ना, सीरियसली आप ब्लॉगिंग में अपना कैरियर कंटिन्यू करना चाहते हो, रेगुलर कंसिस्टेंट रहना चाहते हो, तो लॉजिक्स को समझना, एक एक चीज को ध्यान से पढ़ना, लिखना, प्रैक्टिस करना और फिर आगे बढ़ना। अगर फेल होते हो तो कोई इशू नहीं है, दोबारा ट्राई करना, तीसरी बार ट्राई करना, चौथी बार ट्राई करना। जितनी बार ट्राई करोगे उतनी बार आपका परफॉर्मेंस इंप्रूव होता रहेगा, बेस्ट होता रहेगा। कॉपी पेस्ट करने वाले भाई जिंदगी भर दूसरों की वीडियो देखते रह जाएंगे। आज आप मेरी वीडियो देख रहे हो, कल को किसी और की वीडियो देखने जाओगे, परसों किसी और की वीडियो देखने जाओगे। हमेशा एक दूसरे की वीडियोस, हर पर्सन का, हर क्रिएटर का, हर ट्यूटर का अपना स्टाइल होता है पढ़ाने का, अपना तरीका होता है बताने का। हमने यहाँ बड़ा ट्रांसपेरेंटली हर चीज की है। अगर हमने ट्रांसपेरेंटली की है तो हमें देखो गूगल ने भी सपोर्ट किया, हमें सारे के सारे जितने भी हमारे को अप्रूवल्स थे वो विद इन द टाइम लाइन, कभी एक दिन में, दो दिन में, तीन दिन में हमें मिले। आज मैं एक चीज और आपसे शेयर करना चाहता हूँ, हमें गूगल न्यूज का भी अप्रूवल मिल गया भाई। हमने दो तीन दिन पहले अप्लाई किया था और आज अप्रूवल भी आ गया बिना किसी रिजेक्शन के। तो भाई अगर आपका प्लेटफॉर्म टेक्निकल फ्री रहेगा तो आपको सब कुछ मिलेगा, आपके सर्वर की स्पीड अच्छी रहेगी, वेबसाइट की स्पीड अच्छी रहेगी, तो आपको सारे गूगल भी आपको रोकेगा नहीं, आपको सारे अप्रूवल्स टाइमली देगा। अभी हम चलते हैं सीधा स्क्रीन पे, मैं आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूं। मैं स्क्रीन पे आप देख सकते हो कि भाई हमने कल ये अपना टाइटल मेंशन किया था, उसके बाद हमारे सारे टॉपिक्स थे, आठ नंबर तक टॉपिक्स थे और हमारा जो कीवर्ड था Google Pixel 8 Pro and Pixel 8 Pro था। भाई हमने ये सारी चीजें हम कल लास्ट वीडियो में हमने रेडी कर ली थी। अब हम क्या कर लेते हैं, अभी हम स्टेप वन पे चलते हैं और देखते हैं कि इसको करना कैसे है। भाई इसको करने के लिए हमें पहले क्या करना पड़ेगा, हमें अपना कंटेंट चेक करना है और हमारा यहाँ पे कंटेंट रेडी है। आप यहाँ पे देख सकते हो कंटेंट हमारा सारा का सारा रेडी है। स्टेप टू की तरफ बढ़ते हैं। स्टेप टू में मैं आपको बताता हूँ कि हमें क्या करना है, कैसे करना है। तो स्टेप टू क्या कहता है हमारा, <clears throat> स्टेप टू में हमें क्या करना है, जो रेलेवेंट हमने टॉपिक्स ढूंढे हैं उससे रिलेटेड हमें क्या करना है, सर्च एंड डाउनलोड इमेजेस। ठीक है, हमें क्या करना है, अभी इमेजेस सर्च करनी है और डाउनलोड करनी है। Also we can download these images from different, हम सोर्स भी लिख सकते हैं, सोर्सेज, और हम इसको डिफरेंट वेबसाइट्स भी कह सकते हैं। आप गूगल से सर्च कर सकते हो भाई, तो यहाँ पे लिख देते हैं गूगल। दूसरा आपका क्या ऑप्शन है भाई, पिंटरेस्ट बहुत सबसे बेस्ट ऑप्शन है, तो पिंटरेस्ट से भी हम इसको चेक कर सकते हैं। फ्री पिक भी एक वेबसाइट है जहां से आप चेक कर सकते हो। तो भाई जहां पे भी आपको बेस्ट क्वालिटी की इमेजेस मिलती है, आइदर आप गूगल से यूज, गूगल को चेक करो, वहां से सर्च करो, पिंटरेस्ट से सर्च करो, फ्री पिक से, तो हमेशा ट्राई करो कि बेस्ट इमेजेस सर्च करो। तो अभी हम क्या कर लेते हैं भाई, हम पहले देख लेते हैं कि हमें फर्स्ट इमेज हमारी किस पे सर्च करनी है। तो हमें हमारे टाइटल जो है, हमारा टाइटल क्या कहता है हमारा गूगल पिक्सल 8 प्रो, ठीक है। तो हमें गूगल पिक्सल 8 प्रो के ऊपर हमें हमारी इमेजेस सर्च करनी है। हम क्या करेंगे अभी, फर्स्टली वी क्या करना है हमने भाई, फर्स्टली वी विल फाइंड, ठीक है, अट्रैक्टिव इमेजेस। मैं लिख देता हूँ साथ के साथ कि तुम्हारे को इजी रहे बाद में तुम इमेजेस फ्रॉम, मतलब हम क्या करेंगे कि we will find attractive images for cover. हमारा जो कवर है ना, कवर क्या है हमारा, look at the Google Pixel 8 Pro standard qualities. तो हमने क्या करना है, उससे रिलेटेड हमारी इमेजेस सर्च करनी है और हमारा कीवर्ड क्या है, गूगल पिक्सल 8 प्रो। गूगल में जाके हम इमेज सर्च करेंगे। तो यहाँ से हमने इमेजेस पे क्लिक करना है और इमेजेस पे जाने के बाद हमने सीधा टूल्स पे जाना है और यहाँ पे हमने साइज लार्ज लेना है। साइज लार्ज से क्या होगा कि आपको बेस्ट लार्ज जो भी इमेजेस अवेलेबल होगी वो करने हैं। साथ के साथ अब कॉपीराइट का जो इशू आता है ना आपका, कॉपीराइट के इशू के लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे देखो दो ऑप्शन मिलते हैं, creative common licence. Common licence का मतलब क्या होता है कि आप कोई भी कॉमन लाइसेंस है इसको यूज़ कर सकते हैं। दूसरा कमर्शियल लाइसेंस होता है जहाँ पे कॉपीराइट आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो यहाँ पे हमने कॉमन लाइसेंस को सिलेक्ट किया है और यहाँ पे देख लेते हैं कौन सी इमेज हमें ठीक लग रही है। तो जो भी आपको बेस्ट इमेजेस लगती है आप वो डाउनलोड कर सकते हो यहाँ से। तो आपको क्या करना है, बेस्ट से बेस्ट आपके दिमाग से जो भी सबसे ज़्यादा बेस्ट इमेज आपको दिखती है वो आपको सर्च करनी है। इमेजेस बड़े आराम से सर्च करनी है आपको, हाई क्वालिटी की, हाई डेफिनेशन की इमेजेस यूज़ करनी है। जितना ज़्यादा हाई डेफिनेशन की इमेजेस यूज़ करोगे उतना ही ज़्यादा आपको हेल्प मिलने वाली है। तो ये चीज़ें आपको बड़ा आराम से देखना है। अगर एक आपको गूगल पे नहीं मिल रही है तो आप कहीं और से चेक कर सकते हैं, बट आपको देखनी है। जैसे कि हमने क्या किया था, हमने टाइटल सर्च किया था लास्ट वीडियो अगर आपने देखी हो तो हमने क्या किया था, ब्लॉग डॉट गूगल से हमने टाइटल सर्च किया था। तो मैं वहीं पे दोबारा जा रहा हूँ, देख रहा हूँ कि ओरिजिनली जहाँ से हमने कंटेंट लिया था वहाँ पे कैसी इमेजेस यूज़ की है। तो मैं गूगल के ही ब्लॉग पे जाके वहाँ से सर्च करता हूँ। हमारा जो ब्लॉग था गूगल से ही हमने पिक किया था, तो वहाँ पे देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे जो इमेजेस हमें दिख रही है ये ज़्यादा बेस्ट लग रही है क्योंकि इनकी रेजोल्यूशन क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो हमें क्या करना है, ये सारी इमेजेस हमने डाउनलोड करनी है और सेव कर लेनी है। तो ऐसे कर करके हमें जो भी इमेजेस हमें बेस्ट लग रही है हमने वो डाउनलोड कर लेनी है। अब हम अब नेक्स्ट प्रोसेस देख लेते हैं कि हमें करना क्या है। Now we have downloaded cover image, we required images for other slides. तो हमारी कवर इमेज के लिए जैसे हमने अभी दो तीन पिक्स डाउनलोड किए, तो ऐसे ही हमें बाकी जो स्लाइड्स हैं हमारे उन स्लाइड्स के लिए भी हमें इमेजेस चाहिए, ठीक है। All the images should be relevant to the जो भी हमारे हमने टॉपिक्स रखा है, जो भी हमारा कंटेंट है, तो रेलेवेंट इमेजेस टू योर, इसमें हम लिख सकते हैं इसको All the images should be relevant to your slides, slides कर देते हैं इसको, स्लाइड को या कंटेंट लिख देते हैं, थोड़ा इजी टू अंडरस्टैंड हो जाएगा। तो जो भी हमारा आप ये देख सकते हैं ना वन टू थ्री फोर जो भी हमने आठ स्लाइड्स रखी हुई हैं, इससे रिलेटेड आपका रेलेवेंट इमेजेस होनी चाहिए जो कि इनसे रेलेवेंटली कनेक्ट करती हो। तो हमने वैसी इमेजेस सारी सर्च करनी है। तो हमने कवर के लिए ढूंढ लिए, जैसे अभी कोई रैंडमली कोई एक और उठा लेते हैं तो हम point number five video and photo mode are easier to access, तो इससे रेलेवेंटली कोई एक इमेज और फाइंड आउट करके आपको थोड़ा सा ईजी हो जाएगा अंडरस्टैंड करने के लिए। तो अभी हम और सर्च कर लेते हैं Google Pixel eight pro camera. तो वहाँ पे हमने उसमें कैमरे के बारे में बात की है, तो हम कैमरे से रिलेटेड कोई भी एक इमेज और, ये तो वीडियो आ गई भाई, तो वीडियो हमने यूज़ नहीं करनी है, हमने वीडियो भी आप यूज़ कर सकते हो। एक चीज़ और मैं आपको कंफर्म कर देता हूँ, वीडियो भी आप यूज़ कर सकते हो, बट हमने अभी इमेज सर्च करनी है। तो कोई भी एक इमेज हम देख लेते हैं जो कि हमारे जो भी हमारा टॉपिक है उससे रेलेवेंट हो। तो टॉपिक से रेलेवेंटली कोई भी इमेज हम यहाँ से उठा लेते हैं, बट हमें जो इमेज चाहिए वो कैमरे से रिलेटेड चाहिए, तो जहाँ पे हमें कैमरे की क्वालिटी दिखती हो, जैसे कि ये इमेज दिख रही है, यहाँ पे एक इमेज ये भी दिख रही है, ये भी हम देख सकते हैं, इसको क्रॉप कर सकते हैं बाद में। बाकी इसको भी सेव कर लेते हैं एक बार, जितनी ज़्यादा सेव हो जाएंगी उसके हिसाब से फिर हम इसको देख लेंगे हमें कौन सी ज़्यादा बेस्ट लग रही है। दो तीन इमेजेस उसके लिए डाउनलोड कर लिए। अभी आ, कोई दूसरा ऑप्शन देख लेते हैं, तो इस ऑप्शन से रिलेटेड भी कोई एक दो इमेजेस और यूज़ कर लेते हैं। तो एक आध इमेजेस और फाइंड आउट करके, जैसे कि ये इमेज बहुत अच्छी लग रही है, इसको सेव कर लेते हैं। ये इमेज भी हमने सेव कर ली है। अब जैसे लास्ट वाला आ गया हमारा, we can get a preview of an article, तो ये जैसे फीचर है फ़ोन का, तो इससे रिलेटेड एक इमेज और ढूंढ लेते हैं जिसमें इसने आर्टिकल का प्रीव्यू दिखाया है। हमने क्या करना है, अपने दिमाग से देखना है कि आर्टिकल प्रीव्यू से रिलेटेड कौन सी इमेज है जो कनेक्ट करती है, जिसके थ्रू आप प्रीव्यू दिखा सकते हो। जैसे ये इमेज हमने अभी थोड़ी देर पहले डाउनलोड की थी, तो इसमें प्रीव्यू आप शो कर सकते हो। तो ऐसे ही आपको फाइंड आउट करना है कि कौन सी इमेज है जो उस चीज़ को कनेक्ट करती हो, उस चीज़ को दिखाती हो। तो जैसे कि एक इमेज है, इसमें इसमें भी आप देख सकते हो, तो इसको भी सेव कर लेते हैं। तो अब जो हमारा प्रोसेस है, ऐसे ही भैया आपने टाइम लगाना है। मैं बड़ा आराम से बड़ा स्लोली आपको बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि हमें टाइम देना बहुत ज़रूरी है। अभी नेक्स्ट स्टेप हमारा जो है, now we have to sufficient images, भाई हमारे पास नाउ हमारे पास काफ़ी इमेजेस हो गई हैं, तो मैं साथ के साथ आपको यहाँ पे लिख देता हूँ कि आप लोगों को आराम से समझ में आए। हमारे पास अभी सफिशिएंट इमेजेस हो चुकी हैं, ठीक है। तो अभी हमने क्या करना है, यहाँ पे इमेजेस होने के बाद अब हमारा जो नेक्स्ट प्रोसेस है, स्टेप थ्री जो हमारा शुरू होता है, स्टेप थ्री में हमने करना क्या है ये आपको ध्यान से देखना है और मैं इसको यहाँ पे लिख भी देता हूँ। Now we have to check copyright of these images. ठीक है भाई, तो हमने क्या करना है, इन इमेजेस का कॉपीराइट चेक करना है और देखना है कि कहीं इन इमेजेस के ऊपर कॉपीराइट तो नहीं है। या सीधा आपको बता ही देते हैं, प्रैक्टिकल करके दिखा देते हैं। प्रैक्टिकल में आपने करना क्या है, पहली बात तो यहाँ पे देखो कॉमन लाइसेंस, जो फर्स्ट पॉइंट आपका जो मैंने स्टार्ट करने से पहले बताया, कॉमन लाइसेंस आपने यूज़ करना है, नंबर वन। नंबर टू, आपने क्या करना है, यहाँ पे नोट कर देते हैं, यूज़ कॉमन लाइसेंस इमेजेस। ठीक है, आपको इजी रहेगा अंडरस्टैंड करने में। तो कॉमन लाइसेंस जो ऑप्शन है वो आपने चूज़ करना है जब भी आप सर्च करते हो। ठीक है, तो यहाँ पे use common licence option in the Google search while finding the images. तो वही क्लियर हो गया। यहाँ पे आपने हमेशा कॉमन लाइसेंस सेलेक्ट करना है। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि बहुत सारे लोग बिना कुछ सेलेक्ट किए सीधा डायरेक्टली सर्च कर लेते हैं, डाउनलोड करके सीधा अपलोड कर देते हैं। तो फर्स्ट आपका ये हो गया। दूसरा, नाउ यहाँ पे हम लिख देते हैं, इसमें हम लिख सकते हैं now you have to check images properties. तो ये भी आपने भाई बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इमेजेस की जो प्रॉपर्टी है वो चेक करनी है। ठीक है, आप एक साथ सारी, आपको ज़्यादा टाइम इस पर लग, नहीं लगना, साथ सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाके डिटेल में जाओ और यहाँ पे रिमूव प्रॉपर्टी, जो एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टीज़ हैं इनकी इमेजेस की, सारी रिमूव कर दो। किसी की भी कोई भी प्रॉपर्टीज़ है जो ऑनरशिप होगी वो सारा क्लियर हो जाएगी। तो हमने सारे की सारी प्रॉपर्टी क्लियर कर दी है, रिमूव कर दी है। तो यहाँ पे अब हम इनको रीनेम कर लेते हैं। रीनेम करके इमेजेस का नाम दे देते हैं। हमारा जो कीवर्ड है वो कीवर्ड हम डाल देते हैं। तो हमारा जो कीवर्ड था हमने यहाँ पे डाल दिए। तो भाई ये भी हमारा स्टेप जो हो गया वो क्लियर हो गया है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपने लास्ट वीडियो में मैं कमेंट्स पढ़ रहा था जिसमें आपने बताया था कि क्लियर नहीं हुई है, तो अब उम्मीद कर रहा हूँ क्लियर हो जाएगी। अब अगले स्टेप पे चल पड़ते हैं। स्टेप फोर जो हमारा है, हमने क्या कर दिया है, now we have cleared all the existing properties. ठीक है, ये हमने कर दिया है ऑफ ऑल द इमेजेस. ठीक है भाई, ये प्रोसेस हमारा कंप्लीट हो गया। हमने जितनी भी प्रॉपर्टीज़ थी वो सारी हमारी क्लियर हो गई है। यहाँ पे हमने वो सारी प्रॉपर्टीज़ क्लियर कर दी है। अब क्या करना है हमें, अब हम क्या कर लेते हैं, also you have to check watermark. Step four पे जाने से पहले भाई ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो हम स्किप कर रहे थे, तो इसलिए दोबारा कवर कर रहे हैं कि आपको वाटर मार्क जरूर चेक करना है सारी इमेजेस के ऊपर, it should not be there, ठीक है। वाटर मार्क कैसे देखना आपको, यहाँ पे एक एग्जांपल दिखा देते हैं आपको जो आपको समझ में आ जाएगा। हमने ऑल लाइसेंस किया है यहाँ पे और अभी हम एक बार चेक कर लेते हैं कोई वाटर मार्क वाली जो भी हमें कोई इमेज मिलती है तो एक बार आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं वाटर मार्क की कोई इमेज अगर हमें मिलती है तो अभी तो इसमें कोई दिख नहीं रही है, ध्यान से एक बार देख लेते हैं क्योंकि आपको हर चीज़ पता होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये चीज़ें कई बार आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो जाती है। आप इतनी मेहनत करके काम करते हो और उसके बाद आपको लगता है कि आपने जो इमेज फाइंड आउट की वो आपके लिए है, बाद में आपने इतना मेहनत करके अर्निंग की, आपके एडसेंस में पैसा भी जाता है, बट बाद में जब कॉपीराइट स्ट्राइक लगती है तो सारा पैसा दूसरे पर्सन को चला जाता है। तो ये चीज़ें आपको बहुत ध्यान से देखनी है। देखिए यहाँ पे इस पर्सन ने वाटर मार्क लगाया हुआ है इस इमेज के ऊपर, तो ये इमेजेस हमें ऐसे ध्यान रखना है। वाटर मार्क अगर हमें कहीं पे दिखता है वो इमेज हमने यूज़ नहीं करनी है, कोशिश करना है कि इसको अवॉइड करना है। अगर वाटर मार्क रिमूव कर सकते हो तो रिमूव कर सकते हो, अदरवाइज़ आप चेंज कर सकते हो। तो अगले स्टेप पे बढ़ते हैं भाई, स्टेप फोर। तो जो स्टेप फोर अभी हमारा आ गया है, स्टेप फोर में हमें now we have to edit this images, ठीक है। अभी हमें इनको एडिट करना है। एडिट करने के लिए आप क्या कर सकते हो, वी कैन यूज़ कोई भी टूल हम यूज़ कर सकते हैं भाई, मतलब आपके पास जो भी टूल अवेलेबल है वो यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ मेंशन कर देता हूँ लाइक कैनवा, और कौन सा टूल यूज़ होता है, एनी फ्री टूल भाई, कोई भी टूल जो आप कोई भी कंफर्टेबल हो, जिस भी टूल्स को आप यूज़ करते हो वो टूल आप यूज़ कर सकते हो। तो जैसे मैंने यहाँ पे कैनवा ओपन किया हुआ है, तो कैनवा पे एक मैं आपको इमेज एडिट करके दिखा देता हूँ। तो हम कोई भी इमेज एक सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, कोई भी एक इमेज दे, देख लेते हैं और ये हमने अपलोड कर दी, इसको एडिट कर लेते हैं, ठीक है। कैनवा तो बड़ा इजी है भाई, बाकी जो भी आप टूल यूज़ कर रहे हैं आप वो सेम टूल यूज़ कर सकते हो यहाँ से। इसको हम क्रॉप कर लेते हैं पहले, साइजिंग चेंज हो जाएगी इसकी थोड़ा सा, और इसको क्रॉप करके हम क्या कर लेते हैं, थोड़ा सा कलर ग्रेडिंग भी चेंज कर देते हैं इसकी हम। तो कलर ग्रेडिंग जैसे आप यहाँ से आप चेंज करके फ़िल्टर लगा के इसकी कलर ग्रेडिंग चेंज कर सकते हो, क्योंकि मेनली कलर ग्रेडिंग चेंज करने से एक तो आ, जो प्राइमरी ओनर होता है उसको लगता है कि सेम इमेज नहीं है, एडिटेड इमेज है, कहीं से भी डाउनलोडेड इमेज है, तो ये भी हम कर सकते हैं। प्लस इसमें थोड़ा बहुत और हम करके देख लेते हैं इसको, आ, एक काम कर लेते हैं हम, इसको ना हम थोड़ा सा इसमें ना टेक्स्ट वगैरह ऐड कर लेते हैं। हमेशा मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप उस पर टेक्स्ट ऐड किया करो जो, जो और ज़्यादा इंप्रेसिव करते हैं। तो यहाँ पे हम हेडिंग ले लेते हैं, हेडिंग में गूगल पिक्सल, यहाँ पे एक बार दोबारा कर लेते हैं, हम कीवर्ड को कॉपी कर लेते हैं सीधा। तो हमने यहाँ से कीवर्ड को कॉपी किया और वहाँ पेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे हम इसको सीधा डायरेक्टली पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हमने इसको पेस्ट कर दिया। इसको हम थोड़ा सा अलाइन कर लेंगे अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो यहाँ पे हम इसको अलाइन कर लेते हैं। तो भाई ये सारे जो प्रोसेस है ये मेरी टीम करती है, क्योंकि अपलोडिंग का काम हमें बल्क में करते हैं हम, तो हमारी टीम सारा करती है। बट आपके लिए मैं यहाँ पे आया हूँ, आपको एक एक चीज़ बड़े आराम से करके दिखा रहा हूँ। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, इन एफर्ट्स के लिए एक लाइक तो बनता है भाई, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना भाई, क्योंकि अब हम इस जो हमारा कोर्स है इसके ऐसे मुकाम पे आ गए हैं जहाँ पे हम इसको कंक्लूड करेंगे। और उम्मीद कर रहा हूँ आपको अभी तक की जितने भी पार्ट हमने बनाए हैं वो समझ में आए होंगे। अगर किसी को कुछ भी समझ में नहीं आया तो वो कमेंट ज़रूर कर देना, कमेंट करके पूछ लेना। आपको बैठे नहीं रहना, प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो साथ के साथ मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो इसको हम थोड़ा सा सेट भी कर लेते हैं। तो भाई थोड़ा सा इसकी सेटिंग कर लेते हैं। तो इसको जो फ़ॉन्ट है हम फ़ॉन्ट इसका चेंज कर लेते हैं। आपके साथ साथ मेरी भी प्रैक्टिस होगी भाई, तो मैं भी प्रैक्टिस कर रहा हूँ। तो देखिए मैं हमेशा कहता हूँ कि लर्निंग दोनों साइड से होती है, कुछ मैं लर्न करता हूँ, कुछ आप लर्न करते हो, तो ये ऐसे ही चलता रहता है कारवां भाई। तो लर्निंग हमेशा चलती रहनी चाहिए। आ, आप भी लर्न करते हो, मैं भी लर्न करके ही हम सीखते हैं, करके ही हम सीखते हैं। तो करना बहुत ज़रूरी है, प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। तो इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं, यहाँ पे डाउनलोड हो गई है। तो ऐसे ही भाई जैसे मैंने ये डाउनलोड किए, यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं डाउनलोड हुई है कि नहीं हुई है। तो यहाँ पे देखिए ये इमेज डाउनलोड हो गई है, यहाँ पे सेव भी हो गई है। तो ये हमारी इमेज डाउनलोड होके सेव हो गई। ये मैंने जस्ट एग्जांपल बताया कि आपको करना कैसे है, तो ऐसे ही आपको करना है। तो अभी हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो now you have to edit all these images, ठीक है। आपको सारी इमेजेस एडिट करनी है जितने भी हमने डाउनलोड किए, जितने भी हम हमारे पास है। Also you can change the colour scheme, जैसे हमने कलर स्कीम चेंज की है, उसके ग्रेडिंग चेंज की है, तो कलर स्कीम ग्रेडिंग दोनों चेंज कर सकते हैं जितनी भी हमारी एग्जिस्टिंग इमेजेस हैं। तो हमने क्या कर दिया है, कलर स्कीम और ग्रेडिंग हमने इनकी चेंज कर दिया है भाई। तो अभी हमने क्या कर दिया है, इनकी कलर ग्रेडिंग और हमने जो भी टेक्स्ट वगैरह था ऐड कर दिया है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मेंशन भी कर दिया है, if you have, if you edit some text relevant to the images that will help you That will help you to get better response. ठीक है, तो हमारे को उतना ही बेटर रिस्पॉन्स आएगा जितना कि हम उसको इंफॉर्मेटिव बनाएंगे, रेलेवेंट बनाएंगे, क्लिक बेट बनाएंगे, क्योंकि जो Web Stories है वो क्लिक बेट है। आपका कंटेंट इंप्रेसिव है, आपका टेक्स्ट इंप्रेसिव है, रेलेवेंट है, तो उतना ही ज़्यादा क्लिक आने के चांसेस रहते हैं। तो ये ऐसी हमने सारी इमेजेस एक एक करके एडिट करनी है और टाइम स्पेंड करना है। हम सारी इमेजेस अगर एडिट करेंगे तो टाइम लग जाएगा। तो हमने एक इमेज आपको एडिट करके दिखा दी है। तो अभी हम अगले स्टेप पे चलते हैं, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी और मैं नहीं चाहता कि वीडियो ज़्यादा लंबी हो। तो स्टेप फाइव में हमने करना क्या है, now we have to, now we have all the data available right for Google web stories, web story on targeted keyword. ठीक है भाई, तो अभी हम क्या हुआ है कि हमारे पास सारी इमेजेस रेडी हैं। अब जो भी हमारा टारगेटेड कीवर्ड था उसके ऊपर हमने सारी इमेजेस तैयार कर दी हैं। तो अब यहाँ से हमारा ये प्रोसेस क्लियर हो गया कि हमें कैसे इमेज फाइंड आउट करनी है, कैसे कीवर्ड से रिलेटेड रेलेवेंटली जो भी हमने टॉपिक्स फाइनलाइज करे हैं उससे रिलेटेड आपको इमेजेस फाइंड आउट करनी है, कैसे उसको एडिट करना है, एडिट करके कैसे हमने उसकी प्रॉपर्टीज़ क्लियर करनी है, वाटरमार्क वगैरह पूरा चेक करना है। तो ये सारा प्रोसेस हमारा कंप्लीट हो गया यहाँ पे। ठीक है, ये जितने भी चीज़ें हमने मेंशन की है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो ये आपको ध्यान रखनी बहुत ज़रूरी है। तो now let's start the uploading process. तो यहाँ से भैया अभी हम क्या करेंगे, अपना Uploding Process स्टार्ट करेंगे। तो अब क्या है कि हमारा यहाँ से Uploding Process स्टार्ट होगा। इसके बाद हम सीधा पैनल पे जाएंगे और इसको हम लिख देते हैं स्टेप सिक्स। तो यहाँ से हमारा स्टेप सिक्स शुरू हो जाएगा भाई, जिसमें हम इसको नोट कर देते हैं, जो कि आपको इजी रहे, web story Uploding Process. तो ये मैं नोट इसलिए कर रहा हूँ कि आपको समझ में आए। थोड़ा स्लो होता है यहाँ, बट आपको समझ में आए। अगर जल्दी जल्दी कवर करना हो तो मैं फास्ट फास्ट कवर कर देता हूँ। फिर बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं कि आपने इतना जल्दी कवर कर दिया सर, इतने दिन से हम वेट कर रहे थे। तो मैं जल्दी नहीं करना चाहता। अब सीधा हम क्या करते हैं, डैशबोर्ड पे चलते हैं। डैशबोर्ड पे चल के हमने कुछ वेब स्टोरी इसमें मतलब जैसे वीडियो रिकॉर्ड हो रही है ना, तो साथ के साथ मेरी टीम इस पर अपलोड भी कर रही है Web Stories, तो हमने कुछ डाली भी हैं। तो यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, देखो आपके पास आने से पहले हमें पूरा एक्सरसाइज करना पड़ता है, पूरा रिसर्च करना पड़ता है, तभी आपके लिए अच्छा कंटेंट बनाते हैं हम। तो यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, नई क्रिएट करके आपको प्रॉपर अपलोड करके दिखा देते हैं। आप बाद में भी चेक कर सकते हो, वीडियो लाइव होने के बाद जब आपके पास आएगी तो आप प्रॉपर चेक कर लेना इसको। तो ये हमने जैसे एक बार डाल के देखी थी तो प्रैक्टिस कर लिए, तो इसको अभी हम छोड़ देते हैं।
इसको हम यहीं छोड़ के अपने प्रोसेस पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो प्रोसेस कहता है कि हमने करना क्या है कि नाउ, तो अभी हमने करना क्या है भाई, यहाँ पे हमने अपना प्रोसेस स्टार्ट करना है। तो हमने वहाँ से क्या करना है, अपना टाइटल कॉपी कर लेना है यहाँ से। तो अभी हम अपना टाइटल कॉपी कर लेंगे, तो यहाँ से हमारा टाइटल कॉपी हो जाएगा। तो ये टाइटल आप देख सकते हो भाई, टाइटल तो मैंने डाल दिया बट काफ़ी लॉन्ग टाइटल आ रहा है जो हमने चैट जीपीटी से लिखवाया था। तो इसको थोड़ा शॉर्ट करना पड़ेगा, तो हम इसको भी कवर कर लेते हैं अपने पॉइंट के अंदर। तो नाउ वी हैव टू, ये जो हमारा टाइटल है लंबा है, तो now we have long title, so we have to make it shorter, या इसको लिख देते हैं शॉर्ट एंड क्लिकेबल। तो इसको हम छोटा कर लेते हैं और क्लिकेबल कर लेते हैं। तो इसको हम यहाँ से इसको डिलीट कर देते हैं। भी एग्जांपल दे रहा हूँ, आप अपने हिसाब से टाइटल को रीराइट भी करवा सकते हैं। तो यहाँ से मैंने इसको शॉर्ट कर दिया है। अगर आपको लगता है कि आपको इसको रीराइट कराना है तो आप इसको रीराइट भी करा सकते हैं, वो, वो आपकी चॉइस है। तो हमने इसको यहाँ शॉर्ट कर दिया। शॉर्ट करने के बाद अभी हम इमेजेस पे जाते हैं। पहले इसको टेक्स्ट को टेक्स्ट ऐड कर लेते हैं। पहले हमने जो हमारा टाइटल है वो हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने अपना जो टाइटल था उसको ऐड कर दिया। इसको अलाइन कर लेते हैं थोड़ा सा। इसको अलाइन करके इसका फ़ॉन्ट साइज़ हम एक बार देख लेते हैं। तो फ़ॉन्ट साइज़ हमने इसको थोड़ा छोटा कर दिया है और उसमें थोड़ा सा भी स्टाइल में कलर इसका देख लेते हैं। तो स्टाइल में जाके आप कलर चूज़ कर सकते हो। तो जो भी आपको कलर ठीक लगता है वो कलर आप ले सकते हो। तो हमने कलर ये ऑरेंज ठीक लग रहा है मुझे, तो एक ये ऑरेंज है, ये ब्लैक है। तो जो भी आपको कलर अच्छा लगता है वो कलर आप यूज़ कर सकते हो। आप अपनी वेब स्टोरी के हिसाब से अपना कलर चेक कर सकते हो। तो इसको आपने प्रॉपर अलाइन करना है, ठीक है। अलाइन करने के बाद हमें करना क्या है, जो इमेज हमने कवर के लिए रखी है वो इमेज हमें यहाँ से पिक करनी है और यहाँ पे डालनी है। इसको हम एक बार सेट टू बैकग्राउंड कर देते हैं। तो सेट टू बैकग्राउंड होने के बाद ये आपको कुछ ऐसी लगेगी। एनिमेशन अभी नहीं लगेगा क्योंकि एनिमेशन आप लगा सकते हो, बट यहाँ से हम क्या करते हैं, फ़िल्टर यूज़ कर सकते हैं। तो फ़िल्टर आप यूज़ कर सकते हो। आपको लगता है कि कोई फ़िल्टर अट्रैक्टिव बना रहा है आपकी वेब स्टोरी को, तो आप फ़िल्टर भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारे ऑप्शन जैसे जैसे आप करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो you can नोट यहाँ पे मेंशन कर देते हैं कि आपको कंफ्यूजन ना हो बिल्कुल भी, आप इजीली कर पाओ। You can not put animation on the first slide. तो फर्स्ट स्लाइड पे एनिमेशन जैसे आपने देखा डिसेबल्ड था, तो आप यूज़ नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है first slide of the Google web story. तो एनिमेशन के लिए आपको मल्टीपल आपकी स्लाइड्स होना ज़रूरी है, तो फर्स्ट स्टोरी के ऊपर आप एनिमेशन यूज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारी जैसे आपने देखा कि यहाँ पे हमने हमारा टाइटल था, तो अब इसके साथ साथ हम इसको थोड़ा सा सेट कर लेते हैं और इसके हम अब डुप्लीकेट पेजेस भी बना देते हैं, क्योंकि हमारे को छः सात स्लाइड्स और भी ऐड करनी है। तो यहाँ पे मैं आपको लिख भी देता हूँ भाई, सारी चीज़ें मैं आपको लिख लिख के बता रहा हूँ। कल को मुझे ये कंप्लेंट नहीं चाहिए कि सर आपने जल्दी जल्दी कवर कर दिया, हमें समझ में नहीं आया। तो now our first slide is ready. आपको duplicate slides, duplicate this slide for, ये इसको ऐसे कर देते हैं एंड एडिट द टेक्स्ट. तो भाई इसका आप डुप्लीकेट कर लेते हो, आप जितनी आपको स्लाइड्स चाहिए आपके कंटेंट के हिसाब से उतनी आप उसको डुप्लीकेट कर लो और उसको मैनेज कर लो। तो यहाँ पे हमारा नेक्स्ट प्रोसेस क्या है कि जो हमारी फर्स्ट स्लाइड बनी है उसका हम डुप्लीकेट क्रिएट करते हैं। जितनी भी डुप्लीकेट हमें चाहिए उतनी डुप्लीकेट हम यहाँ पे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं हमें कितनी डुप्लीकेट चाहिए यहाँ पे। तो हमारे को यहाँ पे चाहिए आठ, तो हमारे पास ये टॉपिक है, एक, एक हमारा टाइटल हो गया, तो उसके हिसाब से हम यहाँ पे एक, एक मेरे को सेम सेम लग रहा है, तो उसके हिसाब से हम इसको डुप्लीकेट कर लेते हैं और वहाँ से हम इसको कॉपी करके अपना डालना। स्टैंडर्ड यूज़ करना है भाई, टेक्स्ट के लिए आपको प्रॉपर स्टैंडर्ड यूज़ करना है, एक ही स्टैंडर्ड रखना है आपको, ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तो आपको टेक्स्ट उस हिसाब से यूज़ करना है, फॉन्ट साइज़ वगैरह प्रॉपर यूज़ करना है। आप इसको बोल्ड भी कर सकते हो, जैसा आपको बेस्ट लगे वैसा आप इसको कर सकते हो। तो आपने अपने हिसाब से बेस्ट क्लिकेबल बनानी है इसको, जो कि सबको अट्रैक्ट करे। क्लिक बेट कंटेंट जितना रहेगा उतना ही आपको हेल्प मिलने वाली है। तो हमने क्या किया, इसको रिवर्स मोड में चलाते हैं। रिवर्स मोड में हमेशा आपको क्या बेनिफिट मिलता है, उल्टा अगर आप नंबरिंग डाल के अगर किसी को आप अपनी वेब स्टोरी पे लेके आते हो तो वो फर्स्ट स्लाइड तक ज़रूर जाएगा, वो देखना चाहेगा कि इसकी सबसे बेस्ट फीचर कौन सी है। तो ये भी एक ट्रिक है जो आप यूज़ कर सकते हो। वैसे मैं जनरली ट्रिकों पे बिलीव नहीं करता, बट हाँ ये जेन्युइन है तो इसको आप यूज़ कर सकते हो। तो पर्सन पहले आठ नंबर देख रहा है तो वो फर्स्ट नंबर तक ज़रूर जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत कलर इसका सेट कर देते हैं, जो कलर हमें थोड़ा सा अच्छा लगे, अट्रैक्टिव सा लगे, तो वो कलर हम यहाँ यूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको थोड़ा सा कलर ब्राइट कर दिया है, जो कि अच्छा लग रहा है अभी। अब इसको डुप्लीकेट करके अब जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है हम उसको डालते हैं। तो ऐसे कर करके आपने सारे टॉपिक यहाँ डालने हैं। तो एक बार मैं सारी डाल के दिखा देता हूँ आपको। तो ये भी हमने कर दिया है। उसके बाद एक और इसमें नेक्स्ट कर देते हैं। तो जितने भी हमने जो कंटेंट बनाया था हमने डुप्लीकेट कर करके आपको <clears throat> वैसे ही डालना है। तो ऐसे आप इसको प्रॉपर तरीके से कर सकते हो। तो यहाँ पे हम इसको एक एक करके कॉपी करके वहाँ पे लगा देते हैं। तो यहाँ पे भी ये भी मैंने कॉपी कर दिया भाई। तो ऐसे आपने सारे के सारे कॉपी करने हैं। तो इसको फटाफट कर देते हैं कि जल्दी जल्दी इसको हम कवर कर दें। तो यहाँ पे मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ। ये चीज़ें भाई ध्यान रखनी है आपने। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो आपके कंटेंट को इम्प्रेसिव बनाती हैं और जहाँ पे रिजल्ट आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। जैसे हमने रिवर्स मोड लिया, ऐसे ही आप अपने कंटेंट के अपने टॉपिक के हिसाब से, अपने ही डेटा के हिसाब से आप बेटर सोच सकते हो। जितना ज़्यादा दिमाग लगाओगे उतना ही ज़्यादा चांसेस रहते हैं। आपने एक्सपेरिमेंट करना है, काफ़ी चीज़ें ऐसे प्रेजेंट करनी है कि सामने वाला देख के उसके ऊपर क्लिक किए बिना वापस ना जाए। तो ये जितना भी आप क्रिएटिविटी अपनी Web Stories पे डालोगे, Web Stories क्या है कि सिर्फ स्टोरीज है, स्लाइड की तरह चलती हैं। तो स्टोरीज जितना ज़्यादा अट्रैक्टिव होगी उतना ही आपके पास यहाँ पे सी टी आर बढ़ेगा, प्लस आपको रिस्पॉन्स अच्छा आएगा। जितना ज़्यादा रिस्पॉन्स आएगा तो गूगल का कॉन्फिडेंस उतना ही ज़्यादा बढ़ेगा आपकी स्टोरीज के ऊपर। तो लॉन्ग टर्म में आप उतना ही ज़्यादा सस्टेन कर सकते हो। जैसे यूट्यूब की एल्गोरिदम काम करती है वैसे ही एल्गोरिदम यहाँ पे डिस्कवर ट्रैफिक की भी करती है। आपका जो सी टी आर है वो ज़्यादा है आपकी Web Stories पे अगर टाइम स्पेंड कर रहे हैं ऑडियंस ज़्यादा, तो गूगल आपको आगे रिकमेंड करता है। अगर आपकी Web Stories के ऊपर मान लो लेट सपोज कि एक बार ट्रैफिक आ गया और उसके बाद आपकी Web Stories पे टाइम स्पेंड नहीं हुआ तो फिर वो वहीं ड्रॉप हो जाएगा। तो जैसे कि मैंने लास्ट स्लाइड बनाई है भाई, ये लास्ट स्लाइड में मैंने कहा कि एक एक्स्ट्रा डाल दी मैंने कि it is one of the best Android phone, ठीक है। और इस पर हम क्या और लिख सकते हैं, फ्रॉम उसको गूगल कर देते हैं। तो अब हमने क्या किया कि ये जो हमने इसको बताया कि ये बेस्ट फ़ोन है गूगल की तरफ से, तो आप ऐसे ही एक स्लाइड और ऐड करके अगर इसमें आप ऐड करना चाहो कि आप अपने लिंक पे या अपने आर्टिकल पे लेके आना चाहते हो तो एक नेक्स्ट स्लाइड भी यहाँ पे आप डाल सकते हो। तो वो आपकी चॉइस है कि आप डालना चाहते हो या नहीं डालना चाहते। सेम पे भी आप लिंक लगा सकते हो, बट इसको थोड़ा सा ना चेंज कर लेते हैं, थोड़ा और अट्रैक्टिव कर लेते हैं इसको ना। तो इसी पे हम लगा लेते हैं फॉर, क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, मोर interesting, spelling ठीक कर लेते हैं भाई, ये जस्ट मैं आपके रेफरेंस के लिए बता रहा हूँ। तो गाइस आप अपने हिसाब से जो बेस्ट लगे आप वो लिख सकते हो। तो check out more interesting stories, ठीक है। तो हमने इसको कर दिया check out more interesting stories. तो थोड़ा सा इसका फ़ॉन्ट साइज़ बढ़ा देते हैं, क्योंकि अगर कोई भी हमारी ऑडियंस लास्ट स्लाइड तक आ रही है तो इसको हम यहाँ पे सस्टेन करेंगे और यहाँ पे हम अपना एक्सटर्नल लिंक लगा सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि हम अपनी वेबसाइट पे भी लैंड करा सकते हैं, पर्टिकुलर वेब स्टोरी से वेब स्टोरी भी आप लेके जा सकते हो। उससे क्या होता है कि आपका जो ट्रैफिक है वो सस्टेन होता है, या आप अपने किसी आर्टिकल का लिंक भी यहाँ लगा सकते हो। तो ऐसे आपने लिंक यूज़ करना है यहाँ पे, तो वो हमेशा आपके ट्रैफिक को होल्ड करके रखता है, आपकी साइट पे रखता है। तो मैं हमेशा जो रिकमेंड करता हूँ, आप वेब स्टोरी से Web stories का लगाओ, जो आपकी वेब स्टोरी बूस्ट हो रही हो उस पर आप अपनी जो नई वेब स्टोरी का आप लिंक डालते हो उसको उसमें ऐड किया करो। अब थोड़ा सा इसमें एनिमेशन डाल देते हैं, हम टेक्स्ट में एनिमेशन डाल देते हैं पहले। अच्छा, ये हमारा इस पर इमेज का आ गया, तो इमेज की जो ड्यूरेशन है उसको थोड़ा सा हम स्लो कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको कर दिया है। अब इसके बाद टेक्स्ट पे लगा देते हैं। तो टेक्स्ट पे हम इसको जैसा आपको सूट करता है वैसा आप ट्राई कर सकते हो। तो ये भी एक है, साइड से जो आ रहा है हमें, बट ऊपर से जो नीचे आता है ये ज़्यादा बेस्ट लगता है। तो ये इसको हम यूज़ कर लेते हैं। तो इसको प्ले करके देख लेते हैं। तो ये हमारा ऐसे करके हमने सारी स्लाइड्स पे यूज़ करना है। इसके ड्यूरेशन भी हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। तो इसको हमने बढ़ा दिया भाई। तो ऐसे आप भी इसको यूज़ कर सकते हो, आप भी अपने हिसाब से लगा सकते हो टेक्स्ट। तो यहाँ पे हमने इसको लगा दिया। अभी हम क्या करते हैं, हम इमेजेस को अपलोड कर देते हैं। जो हमारी बची हुई इमेजेस हैं इनको हम अपलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी इस फोल्डर के अंदर जो इमेजेस हैं इनको हम अपलोड कर लेते हैं। तो ऐसे सिलेक्ट करके जो जो आपने फाइनल एडिट करके आप हर वेब स्टोरी के लिए अलग फोल्डर बना के रखो, फाइनल एडिट करके रखो उसको, और वहाँ से आप सिलेक्ट करके हमारी सात आठ स्टोरीज़ हैं तो हम ये सात आठ इमेजेस कर लेते हैं अपलोड। तो यहाँ पे हमने सारी इमेजेस अपलोड कर दी है। तो एक एक करके हम ये इमेजेस वहाँ लगाएंगे। तो मैं चाहता हूँ कि आप आराम से इसको देखें कि एक वेब स्टोरी कैसे बनती है। इसमें आप आपका ऑल टेक्स्ट, टाइटल और कैप्शन और डिस्क्रिप्शन ये डालना मत भूलो, ये बहुत ज़रूरी है। आपके जो ये कीवर्ड्स होते हैं हमेशा आपको काम करते हैं। वेब स्टोरी का ट्रैफिक सर्च में भी आता है, जब आपकी वेब स्टोरी डाउन हो जाती है तो आपकी साइट को रैंक करने में हमेशा हेल्प करता है। तो यहाँ पे हम एक एक करके इमेजेस हम ऐड करते जाएंगे यहाँ। तो ये सारी इमेजेस हम इनको अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं, अलाइन कर सकते हैं। साइजिंग इसकी हम यहाँ से छोटी बड़ी कर सकते हैं। तो साइजिंग भी हमारी यहाँ से आप देख सकते हो। तो ऐसे ही हमने एक एक करके सारी इमेजेस हमने यहाँ पे ऐड कर देनी है। तो यहाँ पे ये देखिए, मैं एक एक करके सारी ऐड करके दिखा देता हूँ आपको।
तो ये इमेज भी हमारी ऐड हो गई है। तो एक और इमेज इसको हम यहाँ लगा देते हैं। तो आपको जो बेटर लगता है उस हिसाब से आप साइजिंग इसकी सेट कर सकते हो। तो हम एक एक करके सारी इमेजेस यहाँ लगा देते हैं। तो ये भी एक ठीक लग रही है मुझे, तो इसको भी इंसर्ट कर लेते हैं, इसको भी हम सेट कर देते हैं। तो ऐसे आपने एक एक करके सारी इमेजेस आपने ऐड करनी है और यहाँ लगा देनी है। तो यहाँ पे हम एक दो इमेजेस और लगा देते हैं। तो ये भी ऐड कर देते हैं यहाँ पे। तो ये इमेज भी यहाँ आ गई है। तो ऐसे ही हमें एक दो इमेजेस और ऐड कर देते हैं। तो ये अभी हमने लगा दी थी, इसको देख लेते हैं, इसको यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। तो ये हमारी एक नेक्स्ट आ गई है, तो इसको हम कौन सी लगा देते हैं। तो इसके हिसाब से आपने पहले फ़िल्टर आउट करके रखना है कौन कौन सी इमेजेस यूज़ करनी है। तो एक एक करके हम सारी इमेजेस लगा देते हैं यहाँ पे। तो ये एक इमेज है जिसको भी यूज़ कर लेते हैं, ये ठीक लग रही है तो इसको लगा देते हैं। तो उसके बाद अब हमारी मेरे ख्याल से सारी इमेजेस कवर हो गई हैं। तो एक लास्ट वाली मेरे ख्याल से थी। चलो अब हम सीधा चलते हैं डॉक्यूमेंट्स पे। डॉक्यूमेंट पे जाके अभी हम अपना इसको नेक्स्ट स्टेप में कवर कर लेते हैं, जो अब हमारा सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है एसईओ। तो अब हमें करना क्या है यहाँ पे, पहले चलो इसको एक चीज़ कर देते हैं, now our uploading web story uploading process is completed is done. ठीक है, तो ये हमारा ख़त्म हो गया भाई यहाँ पे। अब हमारा आता है स्टेप सेवन जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो now we have to do the SEO. तो एसईओ भी बहुत ज़रूरी होता है भाई Web Stories के लिए। तो SEO for the web stories, तो हमें बेसिक एसईओ भी करना ज़रूरी है इसका। तो अभी हम क्या करेंगे, इसका बेसिक एसईओ करेंगे जो हमें हमेशा हेल्प करता है। इसमें हमें मेटा डिस्क्रिप्शन लिखनी है, इसकी टैग्स हैं जो, वो टैग्स हमने इसमें लगाने हैं। तो भाई बड़ा स्लो स्लो कर रहा हूँ क्योंकि हमारा ये ऑलमोस्ट सेकंड लास्ट पार्ट है, मतलब यहाँ पे हमारा web story course कंप्लीट हो जाएगा ऑलमोस्ट। उसके बाद जो अर्निंग्स आएंगी उसके ऊपर एक बार बाद में, क्योंकि अर्निंग्स आने में भी टाइम लगेगा, तो उसमें एक वीडियो बाद में बना देंगे। ऑलमोस्ट हमारा कोर्स यहाँ पे हम कंप्लीट कर देंगे। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि पूरा जितना भी टाइम लगाना है हमने इसके ऊपर हम प्रॉपर लगा देते हैं। तो यहाँ पे यू कैन टेक, यहाँ पे आप हेल्प ले सकते हो एआई टूल्स की। तो from chat GPT meta description लिखनी है, टाइटल बनाना है, तो उसके लिए आप चैट जीपीटी की हेल्प ले सकते हो। तो हम इसको चैट जीपीटी से इसको एक बार लिखवा सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ to create short meta description और you can write by yourself. तो आपकी चॉइस है, अगर आप खुद लिखना चाहते हो आप खुद लिख सकते हो, तो आप खुद भी डाल सकते हो, या आप चैट जीपीटी से भी हेल्प ले सकते हो। तो हम क्या करते हैं, तो यहाँ पे अभी हम खुद ही लिख देते हैं, तो हम खुद लिख सकते हैं, या चैट अगर आपको नहीं अच्छा लगता कि या नहीं आपसे अच्छी इंग्लिश बनती अट्रैक्टिव सी, तो आप चैट जीपीटी को भी लिख बोल सकते हो। तो हमारा जो मेन कीवर्ड है गूगल पिक्सल 8 प्रो, ठीक है, इज़ द लेटेस्ट स्मार्टफोन। क्या किया अभी गूगल जो पिक्सल 8 प्रो है हमारा स्मार्टफोन है, इसकी सीरीज का सबसे बेस्ट फ़ोन है। It has on the best camera for, इसकी सबसे जो स्पेशल क्वालिटी है हम उसको मेंशन कर रहे हैं कि ऑडियंस अगर आपकी आती है तो इसके ऊपर सस्टेन करे तो वीडियो रिकॉर्डिंग जो गूगल ने स्पेशली मेंशन किए हैं, एंड मैनी मोर फीचर्स। हमने खुद से लिखा है तो आप चैट जीपीटी की हेल्प भी ले सकते हो, चैट जीपीटी की हेल्प से इसको आप लिखवा सकते हो। तो यहाँ पे अभी आपका आ जाता है, इसको हम टैग्स, तो हमारे जो मेन इंपॉर्टेंट जो हमारे कीवर्ड थे वो हमारे, हमने दो कीवर्ड सेलेक्ट किए थे। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आता है कि सर टैग्स का क्या करना है, तो जो आपका मेन टारगेटेड कीवर्ड होता है वो आपको यहाँ पे पेस्ट करना है। तो हमारे यहाँ पे गूगल पिक्सल 8 प्रो था, तो दूसरा हमारा पिक्सल 8 प्रो था। तो दोनों टैग्स हमारे जो है हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। ये हमारे दोनों टैग्स पेस्ट हो गए हैं। उसके बाद हम अब आ जाते हैं जो इसका परमा लिंक है, तो परमा लिंक भी दूसरा, उससे पहले हम जो इसका कवर इमेज है, पोस्टर इमेज है, उसको भी एक बार हम ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम इसकी जो पोस्टर इमेज है उसको ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो उससे पहले एक बार इसका परमा लिंक इसका हम क्या करते हैं, परमा लिंक इसका सेट कर देते हैं। तो हमारा परमा लिंक काफ़ी बड़ा दिख रहा है यहाँ पे, तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं। तो कॉपी करके इसको लिंक को हम चेंज कर देते हैं। तो ये हमने यहाँ पे डाल दिया है, तो ये हमारा परमा लिंक हो गया है। जो हमारा ड्यूरेशन है स्लाइड का हमने सात सेकंड रखा है, आप इसको बढ़ा भी सकते हो, इसको कम भी कर सकते हो, तो आपकी चॉइस है। कैटेगरी अगर आपको डालना है तो कैटेगरी भी डाल सकते हो। इस पब्लिश बटन पे जैसे जाएंगे तो जो हमारी कवर इमेज है उसको भी हम यहाँ से लगा देते हैं। तो हमने जो कवर इमेज हमारी बनाई थी, तो यहाँ पे आप कैप्शन वगैरह डाल लेना, ठीक है। जो कोई भी कॉलम खाली नहीं छोड़ना है, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है। कोई भी कॉलम अगर खाली रहता है तो हमेशा आपको कहीं ना कहीं रैंकिंग डाउन करता है। तो आपने आपकी सारी इन्फॉर्मेशन प्रॉपर डालनी है यहाँ पे। तो हम यहाँ पे पूरा डाल देते हैं। तो हमने अपना कवर इमेज यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, इसको क्रॉप कर दिया, तो हमारा कवर इमेज भी सिलेक्ट हो गया। तो यहाँ से आप सीधा आप इसको पब्लिश कर सकते हो। तो जो अभी नहीं करना है, थोड़ा सा मैंने अभी वर्किंग और करनी है क्योंकि सारी इमेजेस आपको पता है हमने एडिट नहीं किया, तो इसको हम ड्राफ्ट में डाल देते हैं। ड्राफ्ट में डाल के इसको हम छोड़ देते हैं। तो भाई अभी क्या हो गया कि हमने यहाँ पे अपना प्रोसेस कंप्लीट कर दिया। Now we have now our web story is ready, ठीक है। तो हमारी वेब स्टोरी रेडी हो गई टू पब्लिश। तो ऐसे ही भाई आपको अपनी वेब स्टोरी तैयार करनी है और आप उसको पब्लिश कर सकते हो। तो तो भाई उम्मीद कर रहा हूँ कि यहाँ तक की जो अभी प्रोसेस हमने बताई है स्टेप बाय स्टेप पूरा क्लियर बताया आपको, और यहाँ आपको इससे बेस्ट कोई नहीं बता सकता है। तो हमने एक एक छोटी छोटी चीज़ कवर की है। उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। ये जो हमारा बेस्ट पार्ट था वेब स्टोरी का, आज हमने बड़ा डिटेल में बड़ा स्लोली हमने कवर किया है और इससे बेटर आपको कोई गाइड नहीं कर सकता है। हमने एक एक चीज़ बिल्कुल आराम से, बिल्कुल फ्रीली माइंड आपको करके दिखाई है, अपलोड करके दिखाई है, एडिट करके दिखाई, कहाँ से इमेजेस फाइंड आउट करनी है, कैसे करनी है, कैसे अपलोड करनी है, कैसे आप बेस्ट फीचर्स डाल सकते हो, टेक्स्ट कैसे ऐड करना है, आपको कलर कैसे चेंज करना है, ग्रेडिंग कैसे करनी है, सारी चीज़ें, टैग्स कैसे लगाने हैं, परमा लिंक कहाँ से चेंज करना है, इफेक्ट कैसे डालने हैं, तो सारी चीज़ें हमने भाई ब्रीफ में बताई है। इससे बेस्ट अगर आप कर जाते हो तो भाई आपको अर्निंग करने से कोई नहीं रोक सकता। वेब स्टोरी में पोटेंशियल है भाई। ये बनाने के बाद मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर आप Web stories पे दिल से काम करते हैं, ठंडे दिमाग से काम करते हैं, अपनी क्रिएटिविटी इसमें डालते हैं, जो भी कंटेंट राइटर है, एसईओ अगर कोई कर रहा है, डिजिटल मार्केटर है, कोई ग्राफिक डिजाइनर है, तो सब लोग इसमें काम कर सकते हो भाई। जो फ्रेशर है, करियर शुरू कर रहा है, वो भी इसमें काम कर सकता है और अच्छा खासा अर्न कर सकता है भाई। इसमें बहुत बड़ा पोटेंशियल है भाई। मैं हमेशा अपनी अर्निंग क्यों दिखाता हूँ ट्रांसपेरेंटली, इसलिए दिखाता हूँ कि आप लोगों के अंदर मोटिवेशन आए। जो लोग ये कहते हैं कि Web stories पे अब काम करने कोई फायदा नहीं है, तो वो उनको मैं ये कहना चाहता हूँ कि उनकी बातों में आप नहीं, नहीं आना। आपको नेगेटिव करने के लिए बहुत सारे लोग आएंगे, पॉजिटिव आपको सिर्फ एक ही जगह आपको हो सकते हो या आपको कोई कर सकता है, वो आप खुद हो। आपने अपने गोल से डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है, मन से काम करना है। पूरा कोर्स फॉलो करो, पहले वीडियो से लेके लास्ट के वीडियो तक। ये आज हमारा फिफ्टींथ नंबर पार्ट है, यहीं पे हम अपना वेब स्टोरी कोर्स खत्म कर रहे हैं। इसके बाद एक वीडियो बनाएंगे सिर्फ अर्निंग का, जो कि हमारी थोड़ा सा इसमें अर्निंग आ जाएगी तो मैं आपको शो करूंगा। बीच में अगर कोई अपडेट आता रहेगा तो लाइव ट्रैफिक या कुछ भी है तो मैं आपको वो भी शेयर करता रहूंगा, उस पर स्पेशल वीडियो भी बना दूंगा। तो भाई उम्मीद कर रहा हूँ कि ये कोर्स आपको पसंद आएगा। अगर भाई ये एफर्ट्स जो हमने बैक टू बैक सारी वीडियोस डाल के डिटेल में अभी तक की यूट्यूब के ऊपर भाई आप चेक कर लेना किसी भी क्रिएटर के चैनल पे जाके, पंद्रह पार्ट सिर्फ वेब स्टोरी के ऊपर किसी ने नहीं बनाए, जिसमें हमने पूरा वेबसाइट सेटअप से लेके हर चीज आपको डिटेल में कंफर्म की है। इस एफर्ट्स के लिए भी एक बार वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके जरूर बताना कि कोर्स आपको कैसा लगा भाई। अगर कोर्स में थोड़ी सी भी जान लगी ना तो भाई आप मेरे एफर्ट्स को अप्रिशिएट जरूर करना भाई। और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि जल्दी भाई आप लोग अपना वेब स्टोरी का जो स्टेटस है मेरे साथ शेयर करोगे, आप अपनी सक्सेस स्टोरी मेरे साथ शेयर करोगे। इसके बाद एक नई जर्नी शुरू करेंगे भाई, हम नए तरीके से आएंगे, हर तरह से आपको सपोर्ट करेंगे, आपकी वेबसाइट को भी रिव्यू करेंगे, आपकी Web stories को भी रिव्यू करेंगे भाई, आपसे रियल टाइम में बात भी करेंगे, आपके साथ हम पॉडकास्ट भी करेंगे भाई। जो भी हम इस कोर्स को देख के सक्सेस करता है तो भाई आने वाले टाइम में उम्मीद कर रहा हूँ भाई आप मैक्सिमम से मैक्सिमम कमाओ भाई, अब एक एक महीने में बीस बीस हज़ार डॉलर कमाओ भाई। आप इस चैनल पे फीचर हो भाई, मैं सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हूँ आपको इस चैनल पे फीचर करने के लिए। वो मेरे लिए सबसे बड़ी अचीवमेंट होगी अगर आप इस कोर्स से लर्न करके अर्न करते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया कि भाई we learn together we earn together, हमारे प्लेज के साथ इस कोर्स को हम यहीं पे हम ख़त्म करेंगे। उम्मीद कर रहा हूँ आपको ये पसंद आया होगा। अगर कोई भी डाउट है, अगेन मैं बोल रहा हूँ, कोई भी टेक्निकल इशू है तो आप मुझको टेलीग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो और यहाँ पे भी मैसेज डाल सकते हो। मैं आपके मैसेज का रिप्लाई जरूर करूंगा। इसी के साथ भाई इस कोर्स को यहीं पे एंड करते हैं और इस सीरीज से हम अलविदा लेते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, मस्त रहिए, खाते पीते रहिए, मौज करिए, डरने की जरूरत नहीं है, आराम से करिए और रिजल्ट आएंगे। और मैं वेट कर रहा हूँ फटाफट आपके मैसेजेस का, कब आप इस चैनल पे आके फीचर होते हो। तो तब तक ध्यान रखो, बाय बाय, टेक केयर भाई।